नमस्कार, एस्ट्रो इन्फॉर्मेशन ज्योतिष जानकारी में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं एस्ट्रोलॉजर पंडित अनिल कोठारी अपने चैनल Gayatri jyotish Kendra में आप सभी दर्शकों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। मित्रों, एक बार फिर मैं आप लोगों के लिए शास्त्र से बहुत ही ज़बरदस्त और सटीक जानकारी निकाल के लेके आया हूं। तो जानकारी बहुत महत्वपूर्ण है, वीडियो को आपने अंत तक देखना है। ऐसा वीडियो शायद ही आपको दोबारा देखने को फिर कभी मिले। लेकिन वीडियो जानकारी शुरू करने से पहले आप लोगों से मेरी वही पुरानी बात, जिन लोग भी ने भी मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, किंतु साथ में बेल आइकन का बटन आप अवश्य ही दबाएं। इसके अलावा यदि आपको यह जानकारी पसंद आती है, वीडियो पसंद आता है, तो आप वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ में शेयर आप कर सकते हैं, किंतु वीडियो में आप कमेंट अवश्य करें जिससे कि मुझे पता चल जाएगा कि आपको यह वीडियो काफ़ी पसंद आया। तो मित्रों शुरू करते हैं आज की वह शास्त्र से निकाली गई बेहतरीन जानकारी।
यह है कि मित्रों,
यदि आप बुद्धिमान बनना चाहते हैं, यदि आप Brilliant बनना चाहते हैं और अपने जीवन में कभी किसी से धोखा नहीं खाना चाहते हैं, मेरे कहने का तात्पर्य यह है कि यदि आपके द्वारा किए गए कार्य में जो आपकी बुद्धि लगती है वह आपको सही डायरेक्शन नहीं दे पा रही है, आप बार-बार कंफ्यूज हो रहे हैं और आप परिश्रम अथाह कर रहे हैं किंतु आपको सफलता नहीं मिल पा रही है, क्योंकि मेन रोल बुद्धि का होता है। बुद्धि हमें जहाँ को भेजती है हम वहाँ को जाते हैं। और इसके अलावा जीवन में यदि आपने कभी धोखा खाया है और आप आगे को धोखा नहीं खाना चाहते तो यह सिर्फ एक उपाय आप यदि कर लेंगे तो जीवन में आप न कभी धोखा खाएंगे और आपकी बुद्धि इतनी कुशाग्र हो जाएगी कि आप सामने वाले व्यक्ति के अंदर की बातों को पहले ही समझ जाएंगे। और इसका सीधा सा तात्पर्य यह है, यदि आप दूसरे की भावनाओं को समझना चाहते हैं तो यह एक छोटा सा उपाय करके आप जरूर देखें। उपाय यह है, बहुत सरल है और आप लोगों ने अपने जीवन में बहुत से लोगों को देखा भी होगा। मित्रों, हमारे हाथ की सबसे छोटी अंगुली यानी कि यह बुध की अंगुली होती है। बुध की अंगुली यानी बुध बुद्धि का कारक होता है और यदि और हमारी बुद्धि भी इसी अंगुली पे अटकी हुई होती है, हमें यह जानकारी नहीं होती है, ना ही हमें पता होता है। शास्त्र में ऐसा बोला गया है, उपाय है वो, कि यदि आप इस अंगुली का जो नाखून होता है उसे आप कभी ना काटिए। यदि कोई मंदबुद्धि बच्चा है या किसी को भी अपनी बुद्धि को बढ़ाना है तो इस अंगुली के नाखून को आप कभी भी ना काटें। और जब यदि आप काटते भी हैं तो कम से कम 108 दिन के पश्चात आपने इस नाखून को काटना है और हमेशा ही इसको आपने बड़ा ही रखना है। आपने बहुत बड़े-बड़े लोगों को देखा होगा, छोटे लोगों को नहीं देखा होगा। आपने जो बहुत Brilliant लोग होते हैं वही अक्सर यह चीज़ करते हैं, यानी कि वह अपने इस नाखून को हमेशा ही बड़ा रखते हैं। और सबसे बड़ी बात, ऐसे व्यक्ति को कभी भी बुधवार और सोमवार को तो भूल कर भी अन्य अंगुलियों के नाखून को कतई नहीं काटना चाहिए। तो यह शास्त्र में उपाय है, शास्त्र में लिखा गया है कि बुध की अंगुली के नाखून को कदापि ना काटें। यदि आपको कुशाग्र बुद्धि चाहिए, खासतौर पे यह उन लोगों के लिए है जो लोग मंद बुद्धि होते हैं, विस्मृति हो जाती है, भूलने की जिनको आदत पड़ जाती है और जो जीवन में सबसे ज़्यादा धोखा खाते हैं उन लोगों के लिए यह सटीक उपाय आप करके देखेंगे। जिस दिन से आपने यह नाखून बड़ा करना शुरू कर दिया, आपको स्वयं आभास हो जाएगा। यह मैं नहीं कह रहा हूँ, शास्त्र कह रहा है, शास्त्र कभी झूठे होते ही नहीं है, ये तो आप सभी जानते हैं शास्त्रों का लिखा हुआ। तो यह समझ लीजिए कि कटु सत्य है, अमृतवाणी है वह। तो मित्रों, यह थी आज की जानकारी। यदि जानकारी पसंद आती है, मैं पहले ही पूर्व में कह चुका हूं कि वीडियो में आप कमेंट अवश्य करिए और अन्य चीज़ें जो मैं पूर्व बता चुका हूं वो जरूरी करिए, क्योंकि मित्रों मैं जानकारी ऐसी ही लेके आता हूं, मैं हर प्रकार की जानकारी लेके आता हूं, ज्योतिष के अलावा भी जिन जिन से ज्योतिष का रिलेटेड होता है, जो इंसान को आगे बढ़ा सकती है, जो इंसान को विकास दे सकती है और एक ऊंचे स्तर पर व्यक्ति को और लोगों से हट के खड़ा कर सकती है, वह जानकारी मैं आप लोगों को देता हूँ। तो मित्रों, जानकारी पसंद आए तो दिल खोल के वीडियो पे कमेंट करिए, वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब बेल आइकन तो आपकी मर्जी। यदि आप मेरे वीडियो को पसंद करते हैं, चैनल को पसंद करते हैं तो ही दबाइए, अन्यथा कोई ज़रूरत नहीं है। तो मित्रों, मिलेंगे ऐसी ही किसी जानकारी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, जय शिव शंकर।